मेश आज मन में असंतोश की भावना बनी रहेगी। मित्रू से मेल जोल करने का मौका मिलेगा फिर भी मन में एक खाली पंसा मजूस हो सकता है। थोड़ा समय मेडिटेशन में बिताएं, इससे आपके मन को शांती मिलेगी और अथ्यात्मिक प्रक्ति के लिए भी आए एक अच्छा कदम है। विद्यार्थियों को पढ़ाई में थ्यान देने की आवश यक्ता है नहीं तो भव्यश्य में परिशानी हो सकती है। कमपटीशन परीक्षा के लिए थोड़ी और मियनत की जरूरत है। प्रोफेशन अपने लक्षे को पाने के लिए थोड़ी और मियनत की आवश यक्ता है। अपने विचारों में स्थिर्टा लाने का प्रयास करे। लब, आज परिवार के साथ कहीं घूमने की योगना बना सकते हैं। कि तु थ्यान रखे कि यह आपके काम पर कोई असर ना डाले हेल्थ। स्वास्थे सामान में रहेगा। तनाब और चिंता के कारण सेहत में कुछ परिशानी हो सकती है। व्रिशाज परिस्थिती आपके अनुसार नहीं होगी परन्तु इतनी बुरी भी नहीं कि आपको कोई परिशानी हो। व्यर्थ चिंताओं में आज का दिन खराबना करें। अपनी उर्जा और आईधियाज को उचित दिशा में लगाएं। पुरानी बातों को सोचने से कोई लाब नहीं। वर्तमान स्थिती को स्वीकार करें क्योंकि वर्तमान में ही भव्यश्य का निर्मान होता है। प्रोफेशन, कायक शेत्र में किसी बात के कारण आपके मन में परिशानी उत्पन हो सकती है। घबराए ना, जलधी परिस्थिती आपके अनुकूल हो जाएगी। लब, प्रेशन के साथ किसी बात पर तनाव हो सकता है। छोटी-छोटी बातों को दिल पर ना ले। बीती बातों को याग करके अपने वर्तमान के रिष्टों को खराबना होने दे नेल्थ। तनाव से बचे, मौसम के कारण कोई रोग परिशान कर सकता है। अपना ठ्यान रखे, स्वास्थे में सुधार होगा। मिथुन आज का दिन आपको अवसर प्रदान करेगा पुराने जानकारों से मेल जोल बनाने का। यदि कोई मित्र उठा हुआ है तो उसे मनाएंगे। आपकी सलहा सबके लिए लाबकारी रहेगी। आपकी समवेदंशीलता आपके लिए और दूसरों के लिए भी एक वरदान है। कि इसकी मदद से आप दूसरों का समझ कर उन्हें अच्छे प्रकार से गाईड कर सकते हैं और आपकी सलहा से प्रसन्नता मिलती है। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में आज आपकी सलहा मत्वपूर्ण साबित होगी। साथ ही कुछ नया सीखने को भी मिलेगा जो आपके कोशल को और भी निखारेगा। लब, रिष्टों को संभालना आप अच्छी तरह जानते हैं किन्तु अपने घुस्से पर काबू रखे। आज परिवार में किसी नए व्यक्ति का आगमन हो सकता है हेल्थ। स्वास्थे बेतर होगा। पुराने रोग से निजात मिलने के लिए यह अच्छा समय है। अल्टर्नेट्य चिकित्सा पध्धती से लाभ होगा। करक आज के दिन आप में उर्जा की थोड़ी कमी मसूस हो सकती है। लंबे समय से चली आ रही परिस्थितियों में परिवर्तन आएगा जिस कारण मन में नुदासी सी मसूस हो सकती है। परिवर्तन ही जीवन का नियम है, अच्छा या बुरा कुछ भी स्थाई नहीं है। लोगों और वस्तुयों से अपने आपको वियुत्त करें। आज का दिन अपने इश्व देव को याद करें और उनकी अर्चना अवाश्य करें। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में कुछ बदलाव हो रहे हैं जो की आपके भले के लिए हैं। इनके कारण पर रेशान ना हो। यदि करियर लाइन बदलना चाहते हैं तो यह उचित समय है। लब, आज किसी नए रिष्टे की शुरुवात हो सकती है। विवहा संबन्थी जल्धी कोई अच्छी खबर मिलेगी हेल्थ। स्वास्थे अच्छा रहेगा। किसी पुराने समय से चले आ रहे रोग से जल्धी निजात मिलेगा। अच्छी दिन चर्या का पालन अवाश्य करें। सिंग आज का दिन अच्छा रहेगा। किसी नए काम की शुरुवात करने के लिए आज का दिन शुद है। परिस्थिती अनुकूल बनी हुई है किन्तु लापरवाही ना करें नहीं तो नुक्सान भी हो सकता है। आज दान अवाश्य करें किन्तु ऐसे व्यक्ति को जिसे जरूरत हो। आपकी सलहा बहुतों के काम हैगी इसलिए अपनी बात्खने से जिजट ना करें। प्रोफेशन, बास आपके काम से खुश होंगे और आपकी सलहा की प्रशंसा होगी। सकर्मियों के आज पूरा स्योग मिलेगा। लब, आपके जीवन में कोई नवयवक स्वाहलं भी बन रहा है। और अपने जीवन में जिम्मेदारियां उठाने के लिए तयार है। उसे पूरा स्योग दे। आज परिवार में शांती के लिए कुछ दान अवाश्य करें गेल्थ। स्वास्थिय अच्छा रहेगा। किन्तु एक अच्छी दिन चर्या और उचित खान पान का पालन करना भी आवश्यक है नहीं तो रोग ब्रसित हो सकते हैं। कन्या आज का तिन कार्यक्षेत्र से संबंधित स्थान परिवर्तन आपके लिए लावकारी रहेगा। छोटी मोती परेशानिया आज लगी रहेंगी। इस कारण चिन्तित नहीं। येंसे आपको अनुत्सान नहीं होगा। निजी और व्यहसाई जीवन में आज ताल नेल गिठाने में कुछ कठिनाई हो सकती है। किसी के साथ छोटी सी बात पर जगरा हो सकता है। आज अपने गुस्से पर काबू रखें बात को शांति पूर्वक सुलजाने का प्रयास करें। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में बदलावा सकता है, जिसके कारण आपको स्थान परिवर्तन भी करना पड़ सकता है। पूरे आत्म विश्वास के साथ यह कदम उठाएं, आपको सफलता मिलेगी। लब, रिष्टों में किसी छोटी सी बात पर जगरा हो सकता है। कभी भी बातों को अंदेखा करना बेतर होता है, शान्ती बनाए रखने के लिए हिल्थ। स्वास्थे सामान में रहेगा। किसी पुराने समय से चले आ रहे रोह से चल भी निजात मिलेगा। अपने प्रयास करते रहे। पुला आज किसी बात को लेकर मन में दुविधा रहेगी जिससे निरने लेने में परिशानी हो सकती है। किन्तु जिस परिस्थिती को आप टालने का प्रयास कर रहे हैं, उसका सामना जितनी जल्दी करेंगे उतना आपके लिए लाबदायक रहेगा और तनाव भी दूर होगा। नकार आत्मत सोच से बचे, किसी एक सपर या काउनसलर से मिले, पुरानी बातों को सोच कर अपने वर्तमान को खराबना करे, जो बीत गया उसे आप बदल नहीं सकते किन्तु अपने आने वाले समय को अच्छा बनाने के लिए प्रयास अवश्य कर सकते हैं, इतने तनाव के कारण स्वास्थेहानी हो सकती है, इश्वर पर भरोसा रखे, वह आपका ख्याल रख रहे हैं, प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में किसी निरणय को लेकर धुविधा में हैं, तो किसी से सलाह अवश्य ले, लब, रिश्टों में आज कोई भी फैसला भावुकता में आकर ना किसी एक सपर से सलहा करें, इल्थ, सेहत का थ्यान रखे, चिनताओं के कारण अपनी सेहत पर असर ना होने दे, मेडिटेशन, योग और प्राणायाम आपके लिए बहुत लाबकारी रहेगा व्रिश्टी का आज का दिन कुछ परिशानियों भरा रहे सकता है, कोई पुराने जानकार से मुलाकात हो सकती है, जिससे कुछ लेन देन बाकी हो, यदि किसी के लिए मन में करवाहट हो तो उसे माफ़ जरूर करें, इससे आपकी सिहत बेतर होगी और आपके कर्म अच्छे होंगे, व्यर्थ चिंता ना करे, परिस्थिती जल भी अनुकूल ही जाएगी, परिस्थिती के प्रति अना सकती का भाव रखें, इससे आपको लाभ होगा, नकारात्मक सोच से बचें और नकारात्मक सोच रखने वाले व्यक्तियों से भी दूर रहे, किसी भी स्थिती में निरने लेने से फ्ले थोड़ा इंतजार कर ले तो अच्छा रहेगा प्रोफेशन यदि कोई परिस्थिती आपके अनुकूल नहीं जा रही तो उसके लिए परिशान होने की बजाए उसे कैसे सुधार सकते हैं इस बात पर ठ्यान दे नौकरी बदलने का योग बन रहा है और रिष्टा आपके जीवन में क्यों आया हिल्थ स्वास्थ्य सामान में रहेगा रोग से निजात के लिए मिरंतर प्रयास करते रहें मेडिटेशन और अपने इश्व देव की भक्ती से मन को शांती मिलेगी धनुआ आज किसी भी बात में टालम डोल ना करे नहीं तो यह स्वभावाब के लिए भव्यश्य में नुकसान दायक हो सकता है आए हुए अफसर हाथ से निकल सकते हैं आजमन और मस्तिष्क में एक नई उर्जाबनी रहेगी इसे उचित दिशा में लगाए तो सफलता मिलेगी प्रोफेशन कार्यक शेत्र में आज का दिन लाभदायक रहेगा जिस्ते इंडर के लिए आप परेशान थे वह आपको मिल सकता है लब विवहा संबंधी मसलों में निरनय लेने की जल्दबाजी ना करे लेकिन उनमें टाल मटोल भी ना करे सोच विचार करके ही कोई निरनय लेनेल्थ आज से आरंब किया हुआ व्यायाम नियम अच्छे फल देगा अपनी सिहत के साथ कोई लापरवाही ना करे मकर आज का तिन कई मायनों में अच्छा रहेगा काम में सफलता मिलेगी और लंबे समय से चले आ रहे प्रोजेक्ट संपन्ध होंगे आपके यश में भी व्रधी होगी विदेश से कोई अच्छा समाचार मिलेगा किन्तु अपने काम में इतने व्यस्तना हो जाए कि जीवन के और दूसरे अहम प्लूयों को अंदेखा कर दे अपने निजी जीवन और स्वास्थे का भी ठ्यान रखे प्रोफेशन कार्यक्षेत्र में आज का दिन अच्छा रहेगा बास से प्रशन सा मिलेगी जल्धी उन्नती होगी धन लाब के योग है लब प्रियजनों के साथ समय बिताने को मिलेगा किन्तु आपकी अपने प्रियजन से बहुत सारी अपेक्षाए हैं जो की इस रिष्ट पर बोच बन रही हैं अपने आप पर ध्यान दें अपना ख्याल रखें अपनी जरूरतें अपने आप पूरी करने का प्रयास करें स्वास्थे सामान्य रहेगा यदि किसी रोग से चूच रहे हैं तो उससे संबंधित भाव जैसे गुस्सा भए निराशा आधी का इलाज क करने से जल्दी लाब मिलेगा सकारात्मक सोच बनाए रखें कुम भाज आप में भावुकता की अधिकता रहेगी जिसकारण मूब स्विंग होंगे अपनी भावनाव पर नियंत्रण रखें नहीं तो ऐसी मनभ स्थिती में लिए हुए निरणय गलत हो सकते हैं यदि कोई व्यवसाय आरंप करने जा रहे हैं तो उससे संबंधित दस्तावेज अच्छे से जाच लें यदि यह व्यवसाय साचेदारी में है तो सावधान रहें और सभी कार्यवाही लिखित में करें ऐसा ना हो अंजाने में आपका नुक्सान हो जाए अपनी जिम्मेदारियों को अंदेखा ना करें प्रोफेशन कार्यक्षेत्र में अपना काम में फोकस बनाए रखें अपने काम में किसी वजह से कोई कमी ना होने में नहीं तो आपको इसका दोश मिलेगा और नुक्सान हो सकता है लब प्रियाजनों के साथ आज अच्छा समय बिताने का मौका मिलेगा आपको कोई नया प्रपोजल आ सकता है किसे आप मना नहीं कर पाएंगे हिल्थ स्वास्थे सामान्य रहेगा किन्तु बदलते मौसम के कारण कोई रोग परिशान कर सकता है मीन आज का दिन कुछ परिशानियों भरा हो सकता है किसी बात की चिंता करने की बजाए उसका हल निकालने का प्रयास करें सब कुछ जानते बूजते हुए चूपना रहे नहीं तो इससे आपका और आपके प्रियाजनों का नुटसान हो सकता है आज निजी जीवन से संबंधित कोई मत्वपूर्ण निरने लेने से पले किसी से सलाह अवाश्य करें आज अपने मूड स्विंग को नियंतरण में रखें प्रोफेशन, कायक शेत्र में आज कोई लापरवाही ना करें यदी किसी बात से चिंतित है तो उसे किसी से व्यक्त करें नौकरी ढून रहे हैं तो इंटरवेव में अपने आत्मविश्वास में कमी न होने दें लब, प्रेमी या प्रेमिका से अपने मन की बात व्यक्त अवाश्य करें इससे रिष्टों में घराई बढ़ेगी, यदी किसी के लिए मन में भाव नाए हैं तो उन्हें व्यक्त करें गेल्थ, स्वास्थे सामान्य रहेगा, अपने गले का थ्यान रखे, मौसम के कारण कुछ परिशानी हो सकती है, घरेलूई इलाज से फायदा होगा